तो दोस्तों आज है 17 अक्टूबर 2023, बात करेंगे इस Video पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के बारे में जिसका आज क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ बाजार क्लोज हो जाने के बाद। और ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो कि कल यानी 18 ऑफ अक्टूबर के दिन अपना रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। तो ये सारे कंपनी का नाम और कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा हुआ उसके ऊपर बेस करके क्या शेयर में तेजी होगा, गिरावट होगा, सब कुछ हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज़ Video को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। शुरुआत करेंगे यहाँ पे टाटा ग्रुप से। टाटा एलेक्सी लिमिटेड आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद लगभग चार बजे के अराउंड कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ और आज देखा जाए शेयर में कोई बहुत बड़ा मूवमेंट तो देखने को नहीं मिला, लगभग फ्लैट में शेयर क्लोजिंग दिया। अब चलिए एक एक करके देख लेते हैं कि कंपनी परफॉर्मेंस कैसा किया। तो लास्ट ईयर की बात करें सितंबर 2022 में टाटा एलेक्सी का टोटल इनकम का नंबर था सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए, जो कि इस बार सीधा बढ़ के आठ सौ बिरासी करोड़ रुपए पे पहुंच चुका है। ना केवल ईयर ऑन ईयर बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी इंक्रीज देखने को मिला, साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए से आठ सौ बिरासी करोड़ तक पहुंच चुका है। उसके साथ साथ कंपनी का जो मार्जिन 30% कंपनी एकदम से फ्लैट मेंटेन किया, जैसे कि आप, आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर 30% लास्ट ईयर भी था, लास्ट क्वार्टर में भी 30% था, इवन इस क्वार्टर में भी 30% है। तो मार्जिन के रिलेटेड यहाँ पे कोई इश्यूज नहीं है और जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिला, एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए से सीधा बढ़ के 200 करोड़ रुपए पहुंच चुका है। और उसके साथ साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी एक सौ उन्नबे करोड़ रुपए से बढ़ के 200 करोड़ रुपए पहुंच चुका है, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी ग्रोथ हुआ और उसके साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हमें ग्रोथ देखने को मिला। बाकी दोस्तों आपको कैसा लगा टाटा एलेक्सी का क्वार्टर टू का नंबर, साथ ही साथ आपको क्या लगता है कि कल टाटा एलेक्सी की शेयर में क्या तेज़ी होगा, क्या गिरावट होगा, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपको लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। बट हाँ, मुझे लगता है कि शेयर देखिए काफ़ी हद तक गिर ऑलरेडी चुका है, क्योंकि शेयर लास्ट ईयर हमने देखा था कि लगभग जून के महीने के आसपास अगर आप देखोगे, मतलब लास्ट ईयर की बात करें तो एक बार मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए शेयर अब दस हज़ार तक पहुंच गया था अगस्त सितंबर महीने पे। उसके बाद देखिए शेयर में लगातार ड्रॉप हुआ, तो कहीं ना कहीं देखा जाए शेयर में अभी एक अच्छा जंप आ सकता है मेरे अकॉर्डिंग। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर है same to same IT company जो कि नियोजन सॉफ्टवेयर नाम करके आज एक्चुअली कंपनी का ड्यूरिंग मार्केट में रिजल्ट आ चुका था और इसका इंपैक्ट भी ऑलरेडी हमें देखने को मिल गया। शेयर बम्पर तेज़ी के साथ क्लोजिंग दिया और I think कि हो सकता है कि आगे आने वाले टाइम पे और भी आपको तेज़ी देखने का चांस है। कंपनी बहुत अच्छी परफॉर्म किया, जैसे कि सितंबर 2022 की बात करें लास्ट ईयर पे कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था 202 करोड़ रुपए, जो कि इस बार सीधा बढ़ के दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए पहुंच चुका है। उसके साथ साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी बहुत अच्छा परफॉर्म रहा, 224 करोड़ से बढ़ के दो सौ चौंसठ करोड़ पे पहुंच चुका है। ना केवल कंपनी की टोटल इनकम बल्कि कंपनी का जो मार्जिन है उसमें भी ग्रोथ बहुत अच्छे से देखने को मिला, 16% से बढ़ के 20% हुआ margin. Even quarter on quarter basis पे 12% से बढ़ के 20% हो चुका है, यानी मार्जिन के अंदर इंक्रीज होने के कारण उसके साथ साथ टोटल इनकम में भी बढ़ा, तो जिस वजह से कंपनी का जो अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट है उसमें काफ़ी मैसिव ग्रोथ हमें देखने को मिला, 27 करोड़ रुपीस से बढ़ के 44 करोड़ रुपीस तक शेयर पहुंच चुका है, मतलब नेट प्रॉफिट पहुंच चुका है।
और उसके साथ साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी 27 करोड़ से बढ़ के चौवालीस करोड़ पे पहुंच चुका है। यानी ओवरऑल बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छा होने के कारण आज शेयर देखिए सीधा सीधा 12% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। और शेयर की अगर हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो आप देख ही सकते हो आज ये शेयर अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया, जो कि फोर डिजिट में जाके। बहुत अच्छी बात है, आपका अगर शेयर है तो आई थिंक आज की डेट में आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर दोस्तों एल टी ग्रुप से Larsen and Toubro technology service यानी एल टी टी एस आज की डेट में शेयर क्लोजिंग दिया 1.24% गिरावट के साथ। बट मुझे लगता है कि कल शेयर में एक अच्छा जंप आ सकता है। सबसे वाली बात चलिए देख लेते हैं रिजल्ट। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक्चुअली जो मार्केट का जो प्रेडिक्शन था यानी फोरकास्ट था, जैसे कि आपको मालूम है हर एक बड़े कंपनी या बड़े बैंक्स की रिजल्ट आउट होने के पहले एक फोरकास्ट किया जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग मार्केट पहले से ही थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेते हैं अपने आप को शेयर प्राइस के अंदर। तो एक्चुअली ये जो कंपनी है मतलब जो फोरकास्ट किया था उससे बेटर परफॉर्म किया, मतलब मार्केट फोरकास्ट को बीट कर दिया। ये देखिए लास्ट ईयर की बात करें सितंबर 2022 में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था दो हज़ार दो सौ बिरासी करोड़ रुपए, जो कि इस बार बढ़ के दो हज़ार तीन सौ छियासी करोड़ रुपये पहुंच चुका है। साथ ही साथ कंपनी का जो क्वार्टरली टोटल इनकम है 2301 करोड़ से बढ़ के 2386 करोड़ पे पहुंच चुका है। मार्जिन की बात करें, मार्जिन दोस्तों ईयरली ग्रो किया 19% था, इस बार बढ़ के 20% हुआ। Even quarter on quarter basis पे एकदम सेम, मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एकदम एकदम मेंटेन किया कंपनी। साथ ही साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे थोड़ा जहाँ पे ड्रॉप हुआ था उसको यहाँ पे कंट्रोल किया, उसके साथ साथ आप समझ सकते हो यहाँ पे इंक्रीज भी हुआ, जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है अल्टीमेटली उसमें हमें ग्रोथ देखने को मिला। दोनों ही सेगमेंट में आप देखिए ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं है, 301 करोड़ से बढ़ के 316 करोड़। बट क्यों मैं बोल रहा हूँ कि इसके अंदर तेज़ी होने का चांस है, क्योंकि मार्केट का जो प्रेडिक्शन था या बोल सकते हो फोरकास्ट था वो था लगभग 310-11 करोड़ के आसपास, उससे लगभग 3-4 करोड़ कंपनी ज़्यादा नेट प्रॉफिट कमाया। तो जिस because हो सकता है कि कल शेयर में एक अच्छा जंप भी आपको देखने को मिल सकता है। वैसे भी अगर देखा जाए लास्ट 5 दिन से शेयर में लगातार करेक्शन देखने को मिला, तो मे भी कल शेयर में एकदम से बाउंस बैक होगा। और इस बार अगर बाउंस बैक हुआ तो आई प्रीटी श्योर कि शेयर 5000 के ऊपर जाने का पूरा पूरा कोशिश करेगा, क्योंकि एक्चुअल में बात यह है कि शेयर 5000 के ऊपर देखिए कुछ समय के लिए पहुंच भी गया था इसी साल पे। और अगर हम लास्ट एक साल की बात करें तो शेयर कहीं ना कहीं देखिए रिकवर कर रहा है धीरे धीरे करके। और 5 साल की अगर हम बात करें तो देखिए शेयर अपना जो ऑल टाइम हाई टच भी किया था 2022 में जनवरी के महीने पे, आप देख सकते हो लगभग पाँच हज़ार सात सौ रुपये के ऊपर। तो आई थिंक कि एक बार 5000 का लेवल ब्रेक करके ऊपर पहुँच गया तो शेयर में एक अच्छा जंप आ सकता है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है Bajaj finance, जिसके ऊपर ऑलरेडी आज पहले वीडियो में एकदम डिटेल में कवर कर चुका हूँ। बट मुझे लगता है कि इस बार कंपनी के परफॉर्मेंस थोड़ा सा मतलब जो बोल सकते हो कि एक्सपेक्टेशन के अनुसार नहीं हुआ। मेरे बात को ध्यान से समझना, कंपनी का रिजल्ट अच्छा हुआ बट जो एक्सपेक्टेशन था मार्केट का उसको दोस्तों बीट नहीं कर पाया, जो कि मैं आपको कल भी दिखाया था कि मार्केट का जो एस्टिमेट था कि इस बार नेट प्रॉफिट के अंदर लगभग 30% की ग्रोथ, बट एक्चुअल में कंपनी उतना प्रॉफिट मतलब नहीं आ पाया, या बोल सकते ग्रोथ उतना नहीं था, सिर्फ और सिर्फ 28%, जिसके ऊपर आज पहले वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। बहुत सारे जो हमारे इन्वेस्टर्स दोस्त हैं उनको लगता है कि यहाँ पे मैं बस ऐसे ही बोल रहा हूँ या डराने के लिए, बट ऐसा नहीं है। आप लॉजिक देके समझिए, थोड़ा भावनाओं को साइड में रख के लॉजिक से समझिए।
कि देखिए मार्केट का जो एक प्रोजेक्शन होता है, फोरकास्ट होता है, उसके ऊपर मार्केट ढल जाता है, मतलब शेयर जो है एडजस्ट हो जाता है। अब देखिए उससे खराब कंपनी का परफॉर्मेंस हुआ, जिस वजह से मैं भी कल शेयर के अंदर गिरावट। अब देखिए मैं तो चाहता हूँ नहीं गिरे, मैं गलत साबित हो जाऊँ, क्योंकि मेरे पास भी है शेयर, ठीक है। नौ हज़ार नौ, नौ सौ सत्तर करोड़ से सीधा बढ़ के तेरह हज़ार तीन सौ अठहत्तर करोड़ के आसपास हुआ, यानी ओवरऑल बात करें लगभग थर्टी फोर परसेंट का अराउंड ईयर ऑन ईयर पे, पे ग्रोथ देखने को मिला टोटल इनकम के अंदर, even quarter on quarter base पे भी ग्रोथ हुआ। बट मेन देखिए यहाँ पे जो लैक किया हुआ कंपनी का मार्जिन, जो चीज़ मैं बार बार फोकस कर रहा था पहले वाली वीडियो पे, 39% से देखिए गिर के 37% हुआ। ये बहुत बड़ी बात है। आपको लग रहा है कि 39 और 37 में अंतर तो बहुत ही कम है, बट एक्चुअल में देखा जाए Bajaj Finance जैसे कंपनी के लिए ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इसका जो नंबर है काफ़ी बड़े रकम का है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी गिरावट हुआ। तो आप थोड़ा लॉजिक से समझिए, जिनको लगता है कि मैं बस ऐसे ही डराने के लिए पहले वाले वीडियो में बोला था कि इसमें गिरावट होने का चांस है, ज़बरदस्त गिर सकता है, पहले आप लॉजिक से समझिए, ठीक है। तो देखिए अगर आप देखोगे इसका जो नेट प्रॉफिट दो हज़ार सात सौ इक्यासी करोड़ से सीधा सीधा अट्ठाईस परसेंट ग्रो किया, तीन हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए, even quarter on quarter base पे भी ग्रो किया। बट जो भी एक्सपेक्टेड था, मार्केट का फोरकास्ट था, वो दोस्तों बीट नहीं कर पाया। जिस वजह से मैं बार बार अभी भी बोलूँगा कि कल ज़्यादातर चांस है ये है कि शेयर में गिर सकता है। अब मैं चाहता हूँ तो नहीं गिरे, बट लॉजिक लॉजिकली अगर हम देखा जाए शेयर में गिरावट होने का चांस है। तो दोस्तों ये तो सब हो गया, जो भी सारे कंपनीज का आज रिजल्ट आउट हुआ, और भी बहुत सारे कंपनी का आना बाकी है, उसके ऊपर हम आगे वीडियो में चर्चा करेंगे। अब बात करेंगे कुछ ऐसे कंपनी की शेयर जो कि कल यानी एटीन ऑफ अक्टूबर के दिन अपना क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। चलेंगे उसके ऊपर, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ में प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। हर एक कंपनी की जब भी क्वार्टरली रिजल्ट आउट होगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। एस्ट्रा लिमिटेड दोस्तों कल 18 तारीख को अपना रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। उसके बाद ध्यान से देखना, हो सके तो पेपर में नोट कर लीजिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे कंपनी का शेयर। अगर ड्यूरिंग मार्केट में आ गया तो इमीडिएटली इंपैक्ट देखने को मिल जाएगा, और आफ्टर मार्केट में आया तो परसों इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बजाज ऑटो दोस्तों कल बहुत इंपॉर्टेंट है, रिजल्ट आउट होगा। बंधन बैंक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार बैंक्स की रिजल्ट काफ़ी अच्छा होने का चांस है बंधन बैंक का खास करके। उसके बाद इंडसइंड बैंक लिमिटेड निफ्टी का शेयर है, इसके ऊपर भी नजर होना चाहिए। एल टी एम माइंडट्री और एक निफ्टी का शेयर, इसका भी कल रिजल्ट आउट होगा, आज एक परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। उसके बाद पॉलीकैब लास्ट एक साल से काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है, इसके ऊपर भी नजर होना चाहिए, कल इसका रिजल्ट आउट होगा। फाइनली लास्ट एंड लास्टली यहाँ पे विप्रो लिमिटेड, इसका भी कल रिजल्ट आउट होगा, इसके ऊपर भी अपडेट मैं आपको कल इंडिविजुअली दे दूंगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, कोई भी डाउट्स आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।